जय हिंद, जय भारत। आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने वाला हूं जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये कहानी है बुंदेलखंड की। बुंदेलखंड के राजा छत्रसाल, जिनकी उम्र करीब करीब उस टाइम 80 साल थी, उनको चारों तरफ से मुगलों ने घेर लिया। राजा छत्रसाल ने अपने आसपास मौजूद सभी क्षत्रिय राजाओं को अपने साथ लड़ने के लिए बुलाया, पर कोई भी राजा मुगलों से लड़ने के लिए तैयार नहीं था। राजा छत्रसाल जानते थे कि अगर वो मुगलों से अकेले लड़े तो वो हार जाएंगे, क्योंकि मुगलों के पास थी लाखों की सेना और उनके पास थे सिर्फ 25,000 सैनिक। वो जानते थे कि अगर वो हारे तो उनके राज्य को इतना विध्वंस कर दिया जाएगा कि वहां पर मर्दों को काट दिया जाएगा, महिलाओं के साथ रेप कर दिया जाएगा, उनको बेचा जाएगा और यहाँ तक कि छोटे छोटे बच्चों को भी मार दिया जाएगा। लोग अपने धर्म का पालन नहीं कर पाएंगे। उनके सामने राजा छत्रसाल, जिनकी उम्र 80 साल थी, उनके सामने सिर्फ एक उम्मीद थी और वो थे पेशवा मराठा बाजीराव बल्लाळ। जी हाँ, उन्होंने उन्हें खत लिखा और उस खत में उन्होंने लिखा कि जो गति ग्रह गजेंद्र की सो भाई है आज, बाजी जात बुंदेलखंड की, आज बचा लियो आज। इतना सुनते ही बाजीराव बल्लाळ खाना खा रहे थे, वो वहां से उठे और उठते हुए चल दिए। उनकी पत्नी ने कहा कि आप खाना खा लीजिए। बाजीराव बोले कि अगर आज मैं खाना खाने बैठ गया तो इतिहास ये कहेगा कि एक क्षत्रिय एक ब्राह्मण से मदद मांगता रहा और एक ब्राह्मण बैठकर भोजन करता रहा। मैं अपने भाई और क्षत्रिय को बचाने जरूर जाऊंगा। उसके बाद वो वहां से चले। जो दूरी महाराष्ट्र से बुंदेलखंड की थी वो करीब करीब 10 दिन की थी, पर वो वहां से अपने 500 घोड़ों के साथ चले और वही दूरी उन्होंने कुल 48 घंटे में बिना रुके बिना थके पूरी करी और जाते ही मुगलों के फंगस खान के ऊपर टूट पड़े। और तो और उन्होंने फंगस खान का सर काटकर राजा छत्रसाल के कदमों में रख दिया और बोला कि एक ब्राह्मण और एक क्षत्रिय आपके साथ हमेशा मौजूद रहेंगे और लड़ते रहेंगे। राजा छत्रसाल ने उनकी तरफ देखा और कहा कि ब्राह्मणों में दो ही ब्राह्मण, पेरू और बल्लाळ, एक ने मदद करी छत्रसाल की, एक ने जीता संसार। तो ये थे बाजीराव बल्लाळ, जिन्होंने बिना रुके बिना थके 40 लड़ाइयाँ लड़ी और 40 की 40 लड़ाइयाँ उन्होंने जीती। उनके पास कुल 40,000 सैनिक थे और 25,000 सैनिक थे राजा छत्रसाल के पास, और कुल इन्हीं ही सैनिकों ने मुगलों की लाखों सेना को काट दिया, गाजर मूली की तरह काट दिया। और तो और उसके बाद औरंगजेब की आंखें इतनी लाल हो गई कि उसके बाद उसने सिर्फ और सिर्फ बाजीराव बल्लाळ से ही मुकाबला करने की ठानी। सारे राजपूत व क्षत्रिय राजाओं को छोड़ दिया। ऐसे थे हमारे मराठा, जिन्होंने इस देश के लिए हमेशा लड़ाइयाँ लड़ी। शिवाजी मराठा, महाराणा प्रताप जैसे क्षत्रिय। हिंदुस्तान, क्या आपको पता है कि हिंदुस्तान इतना गुलाम क्यों रहा? क्यों? क्योंकि हम कभी भी मिलकर नहीं रहे। एक